नव तपा से प्रदेश तप रहा है इस दोरान चल रही लू की फटकार और तेज दूप से पारा पहले से अधिक बढ़ा दिया है बीते दो दिन में फतेपुर शेखावाटी सहीत अधिकतर शेहरों में तापमान 5-6 डिगरी तक बढ़ गया है इससे प्रदेश में 5 से अधिक शेहरों का पारा 44 डिगरी तक पहुँच गया दक्षनी पश्ची में गर्म हवाओं ने लोगों के पसीने चुड़ा दिये आगामे दिनों में पारा बढ़ने की आशंका है सुमवार को 45 डिगरी के साथ चूरू सबसे गर्म शेहर रहा वहीं फतेपुर की बात करें तो तापमान 43.5 डिगरी रहा सुबह से ही चिलचिलाती धूप का असर देर तक रहने और रात तक तापमान बढ़ा रहा मौसम विभाग ने अगले 4-5 दिन में पूर्वी पश्चिमी इलाके में तेज गर्म हवा और लू के थपेडे तेज रहने की चेतावने दी है अधेपुर में जो गर्मी है वो जुलसाने वाली गर्मी पढ़ रही है और इसके चलते अभी इद का तिवार है लेकिन बजार के अंदर गर्मी की वज़े से रोनक तक नहीं आ रही है इससे जो दुकंदार है यहां के व्यापारी लोग है उनको भारी छती पहुंच रही है मगर मोसम की जो मिजाज है वो लगातार बिगडा हुआ है और इस मोसम के विजाज के वज़े से हर और मारा मारे लगी हुए